जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Unique Gyan में। तो आज हम देखेंगे ba 3rd semester के बहुत ही महत्वपूर्ण एमसीक्यू टॉप 30 क्वेश्चन जो कि बार-बार पूछे जा चुके हैं। और हमारा पहला प्रश्न क्या है, भारतेंदु के अनुसार हिंदी का प्रथम नाटक कौन है? भारतेंदु जी के अनुसार मतलब भारतेंदु जी क्या कहते हैं कि हिंदी का प्रथम नाटक कौन सा है? तो भारतेंदु जी के अनुसार गोपाल चंद्र के द्वारा लिखी गई नहुष जो नाटक है वह प्रथम मौलिक नाटक मानी जाती है, जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। दूसरा प्रश्न क्या है हमारा, हिंदी नाटक के विकास को कितने कालों में विभाजित किया गया है? मतलब हिंदी के जो नाटक काल हैं उन्हें किन भागों में विभाजित किया है, उनका विकास किन किन भागों में हुआ है? तो हिंदी नाटक के जो विकास हैं उनको चार भागों में बांटा गया है। कौन कौन से भाग हैं, मतलब कौन कौन से काल हैं? पहला है भारतेंदु युग, दूसरा संक्रांति युग, तीसरा प्रसाद युग और चौथा है प्रसादोत्तर युग। कितने हैं? चार हैं। कौन कौन से? भारतेंदु युग, संक्रांति युग, प्रसाद युग, प्रसादोत्तर युग, जिसे हम नवयुग भी कहते हैं। तो अगला प्रश्न हमारा है, तीसरा प्रश्न हम कहेंगे, जैसे तीसरा प्रश्न हमारा बन जाता है कि भारतेंदु युगीन नाटककारों के नाम लिखिए। मतलब, मतलब कि जो भारतेंदु युग में कौन-कौन से ऐसे लेखक थे जिन्होंने नाटक लिखा था। तो भारतेंदु युगीन नाटककार हैं जैसे कि पंडित प्रताप नारायण मिश्र जी हैं, श्रीनिवास दास जी हैं, राधा कृष्ण दास जी हैं और किशोरी लाल गोस्वामी जी हैं और अंबिका दत्त व्यास जी हैं, बद्री नारायण चौधरी, प्रेमघन आदि हैं। ये सब कौन से हैं? भारतेंदु युगीन नाटककार हैं, अर्थात भारतेंदु युग में ये सब नाटक लिखा करते थे। अगला हमारा प्रश्न क्या है, भारतेंदु युगीन नाटकों की विशेषताएं क्या क्या थी? जो भारतेंदु युग में नाटक लिखे जाते थे उनकी क्या-क्या विशेषताएं थी? तो भारतेंदु युग की जो विशेषताएं थी, पहला क्या था, राष्ट्रीय भावना का समावेश था। मतलब जो भारतेंदु युग में लिखी गई नाटक है उसमें राष्ट्रीय भावना का समावेश है, सांस्कृतिक जागरण का संदेश है, समाज सुधार की भावना है, नाटकों में हास्य व्यंग्य की प्रधानता है एवं कलात्मकता की कमी आदि है। तो भारतेंदु युगीन की विशेषताओं को हमने आपको बताया, जो कि पॉइंट वाइज आप नोट भी कर सकते हैं। राष्ट्रीय भावना का समावेश, सांस्कृतिक जागरण का संदेश, समाज सुधार की भावना, नाटकों में हास्य व्यंग्य की प्रधानता एवं कलात्मकता की कमी आदि ये सब विशेषताएं थी भारतेंदु युगीन नाटक के। अगला प्रश्न हमारा क्या बन जाता है कि प्रसाद युगीन नाटकों की विशेषताएं लिखिए। मतलब प्रसाद युग में जो नाटक हैं, जिस प्रकार हमने बताया कि भारतेंदु युग में जो नाटक लिखे गए उनकी क्या विशेषताएं थी, जो कि उपर्युक्त आप सबने देख लिया है। अब हम देखेंगे प्रसाद युगीन नाटकों की विशेषताएं। प्रसाद युगीन नाटकों की विशेषताएं यह हैं कि राष्ट्रीय भावना का स्वर मुखर था उसमें, और सांस्कृतिक चेतना को उद्बुद्ध किया गया है, और ऐतिहासिक चरित्रों को अपनाया गया है तथा मौलिक नाटकों की बहुलता उसमें दी गई है। अगला हमारा क्या बन जाता है प्रश्न, भारतेंदु युग से पूर्व किन्हीं तीन कहानियों के नाम लिखिए। देखिए हर एक युग में क्या इम्पोर्टेंट है क्वेश्चन, मतलब क्या आ सकता है, वो हम आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट प्रश्न लेकर आए हैं। ये आपके एमसीक्यू भी में भी काम आएंगे, और अगर आपका टॉपिक वाइज या हेडिंग वाइज कोई दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में भी आ जाता है तो आप हेडिंग बनाकर अच्छे से लिख सकेंगे, क्योंकि आप अगर जानते रहेंगे तो। भारतेंदु युग से पूर्व किन्हीं तीन कहानियों के नाम कौन-कौन से हैं, तो लल्लू लाल द्वारा लिखा गया प्रेम सागर, सदल मिश्र कृत नासिकेतोपाख्यान तथा सैयद इंसा अल्लाह खां कृत रानी केतकी की कहानी। ये सब तीनों कहानियाँ और तीनों लेखकों के बारे में हमने पहले की एक वीडियो में अच्छे से बता दिया है, जिसका आप कंटेंट अगर आप सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा, या फिर Unique Gyan जब हमारे चैनल में आप विजिट करेंगे तो आपको एक वीडियो मिलेगी कि कहानी का उद्भव एवं विकास, जो कि ba 3rd semester के आपके सिलेबस में है। अगला प्रश्न हमारा क्या हो जाएगा कि भारतेंदु युगीन कहानीकारों के नाम लिखिए। अर्थात भारतेंदु युग में कौन-कौन से कहानीकार थे? भारतेंदु जी थे, बालकृष्ण भट्ट थे, प्रताप नारायण मिश्र जी थे, किशोरी लाल गोस्वामी आदि ये सब प्रमुख भारतेंदु युगीन कहानीकार थे। अगला हमारा क्या प्रश्न है, द्विवेदी युगीन कहानी एवं कहानीकारों के नाम लिखिए। किशोरी लाल गोस्वामी की इंदुमती, रामचंद्र शुक्ल द्वारा लिखित ग्यारह वर्ष का समय और बंग महिला द्वारा लिखित दुलाई वाली और वृंदावन लाल वर्मा की राखी बंध आदि चर्चित रचनाएं हैं। मतलब द्विवेदी युग में ये सब जो है सबसे ज़्यादा चर्चित जो कहानियां हैं कौन-कौन सी हैं, किशोरी लाल गोस्वामी जी की इंदुमती, रामचंद्र शुक्ल जी द्वारा लिखी गई ग्यारह वर्ष का समय और बंग महिला द्वारा लिखी गई दुलाई वाली और वृंदावन लाल वर्मा जी द्वारा लिखी गई है राखी बंध। अगला प्रश्न हमारा है कि हिंदी के प्रथम मौलिक उपन्यास का नाम लिखिए। देखिए हमने नाटक के बारे में क्वेश्चन अच्छे से क्लियर कर लिए, कहानी के बारे में। अब हम देखेंगे कि उपन्यास में क्या प्रश्न ऐसे हैं कि जो हमारे पेपर में बन सकते हैं। हिंदी के प्रथम मौलिक उपन्यास का नाम क्या है?
आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने लाला श्रीनिवास द्वारा कृत परीक्षा गुरु को हिंदी का प्रथम मौलिक उपन्यास स्वीकार किया है। तो ये आपकी एमसीक्यू की भी दृष्टि से बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जाता है और आपको प्रथम मौलिक उपन्यास के बारे में अगर पूछेगा तो आप उसको भी अच्छे से एक्सप्लेन कर सकेंगे। तो किसने कहा है? रा, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने। किसे कहा है? लाला श्रीनिवास जी द्वारा लिखित परीक्षा गुरु को क्या कहा है? प्रथम मौलिक उपन्यास। अगला प्रश्न हमारा क्या बन जाता है कि भारतेंदु युगीन उपन्यासों के नाम लिखिए। मतलब कि भारतेंदु युग में जो उपन्यास हैं उनके नाम लिखिए। भारतेंदु युग में देवकी नंदन खत्री जी द्वारा लिखा चंद्रकांता संतति, बालकृष्ण भट्ट जी द्वारा लिखी गई रहस्य कथा, नूतन ब्रह्मचारी, सौ अजान एक सुजान एवं राधा कृष्ण दास द्वारा लिखी गई अद्भुत लाश और गुप्तचर, ये सब भारतेंदु युगीन उपन्यास के नाम हैं। अगला हमारा प्रश्न क्या हो जाता है? आलोचना। हमने नाटक के बारे में प्रश्न देख लिए, उपन्यास के बारे में, कहानी के बारे में। अब हम देखेंगे आलोचना। आलोचना की परिभाषा क्या होती है, यह बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। आलोचना साहित्य ललित कलाओं को से संबद्ध कलाकृति के गुणों एवं मूल्यों के निर्णय की कला है। किसकी कला है? साहित्य ललित कलाओं से संबद्ध कलाकृति के गुणों एवं मूल्यों के निर्णय, इससे तत्संबंधित निर्णय तथा उसकी अभिव्यक्ति दोनों ही निहित है। आलोचना पर भी वीडियो मैंने बनाई हुई है, आपको डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट की लिंक मिल जाएगी जिसमें ba 3rd semester के सिलेबस वाइज सब चैप्टर्स कंप्लीट करा दिए गए हैं और यह हमारी क्वेश्चन की सीरीज स्टार्ट हो गई है। आलोचना हमने बताया था कि आलोचना क्या होता है कि किसी मनुष्य की या किसी कार्य की या किसी घटना की बुराई करना ही आलोचना नहीं होता, उसमें अच्छाइयाँ क्या हैं उस पर भी टिप्पणी करना आलोचना का ही एक भाग है। अगला हमारा प्रश्न क्या है, हिंदी के चार आलोचकों के नाम बताइए। मतलब हिंदी के कौन से चार ऐसे आलोचक हैं वो जो मुख्य हैं, या आप कुछ भी बता सकते हैं लेकिन वह आलोचक होने चाहिए। तो पहले कौन से हैं? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी, इनका नाम हर जगह सबसे सामने दिखाई पड़ता है। हजारी प्रसाद द्विवेदी जी, रामविलास शर्मा और डॉक्टर नगेंद्र। अब हम देखेंगे यात्रा क्या है। यात्रा का वास्तविक अर्थ एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने की क्रिया है। यात्रा का वास्तविक अर्थ क्या होता है? एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने की क्रिया को ही यात्रा कहते हैं। अगर हम कहीं पर सफ़र करते हैं, यहाँ से कहीं दूसरी जगह 500 किलोमीटर दूर किसी दूसरे स्थान पर पहुँच जाते हैं, तो कैसे पहुँचेंगे हम? यात्रा करके ही या सफ़र करके ही। तो इसे ही सफ़र या यात्रा कहते हैं। अगला प्रश्न हमारा है, संस्मरण क्या है? संस्मरण में लेखक जो स्वयं देखता है, जिसका वह स्वयं अनुभव करता है, उसी का वर्णन करता है। उसके वर्णन में उसकी अपनी अनुभूतियाँ और संवेदना भी रहती हैं। अर्थात जब कोई लेखक किसी घटना को स्वयं देखता है और स्वयं अनुभव करता है और उसी का वर्णन करता है तो वह संस्मरण कहलाता है। अगला हमारा प्रश्न है, संस्मरण की दो विशेषताएं बताइए। संस्मरण की क्या-क्या विशेषताएं हैं? संस्मरण में स्मरणीय व्यक्ति, वस्तु, घटना के साथ अंतरंगता अनिवार्य है। और दूसरी क्या विशेषता है कि संस्मरण प्रायः महान और श्रद्धेय व्यक्तियों से संबंधित होते हैं। मतलब जिसके विचार अद्भुत होंगे और किसी घटना को अनुकरण करने की उनकी शक्ति क्षमता जो होगी वो अधिक होगी, उन्हीं की तो संस्मरण लिखे जाएंगे, वो उन्हीं द्वारा संस्मरण जो लिखा जाएगा वही हम पढ़ सकेंगे और उनकी अनुभव से लिखी गई जो संस्मरण कहानी होगी उससे हम कुछ लाभ उठा सकेंगे। अगला हमारा प्रश्न है, रेखा चित्र की परिभाषा दीजिए। अपने संपर्क में आए किसी विलक्षण व्यक्ति अथवा संवेदन को जगाने वाली सामान्य विशेषताओं से युक्त किसी प्रतिनिधि चरित्र के मर्म स्पर्शी स्वरूप को देखी सुनी या संकलित घटनाओं की पृष्ठभूमि में इस प्रकार उभार कर रखना कि उसका हमारे हृदय में एक निश्चित प्रभाव अंकित हो जाए, रेखा चित्र कहलाती है या शब्द चित्र कहलाती है। या किसी भी कहानी को, संवेदना को, सामान्य विशेषताओं को, प्रतिस्पर्धा को, किसी के बीच में जो प्रतिस्पर्धा होती है उसको इस प्रकार से व्यक्त करना कि जो अगला मनुष्य है उसको उसका प्रभाव पड़ जाए उसके चरित्र पर, मतलब उसके मन पर ऐसा प्रभाव पड़ जाए कि, कि वह समझ सके। अगला हमारा प्रश्न है, कहानी और रेखा चित्र में स्पष्ट अंतर कीजिए। कहानी गतिशील होती है और रेखा चित्र गतिहीन अर्थात स्थिर होती है। रेखा चित्र और संस्मरण में अंतर स्पष्ट कीजिए। हमने सभी टॉपिक्स को अच्छे से क्लियर कर लिया है, अब उनके बीच के अंतर की जो महत्वपूर्ण प्रश्न है उसको हम अच्छे से जानेंगे। रेखा चित्र और संस्मरण में अंतर स्पष्ट कीजिए। संस्मरण का संबंध देश, काल और पात्र तीनों से होता है। देश, काल और पात्र तीनों से संस्मरण का संबंध होता है। रेखा चित्र में प्रायः देश में संबंध नहीं होता है, देश काल में संबंध नहीं होता है। अगला प्रश्न हमारा है, रेखा चित्र की विशेषताएं लिखिए।
रेखा चित्र की क्या क्या विशेषताएं हैं? रेखा चित्र में वर्णन का विस्तार नहीं होता है। रेखा चित्र के आलंबन प्रायः समाज के सामान्य प्राणी होते हैं। ये दोनों रेखा चित्र की विशेषताएं हैं। अगला हमारा क्या प्रश्न है, आत्मकथा से आप क्या समझते हैं? मतलब आत्मकथा के बारे में आप क्या समझते हैं? आत्मकथा लेखक के जीवन का संबद्ध वर्णन होता है। आत्मकथा के द्वारा अपने बीते हुए कल या बीते हुए जीवन का सिंहावलोकन, एक व्यापक पृष्ठभूमि में अपने जीवन का महत्व दिखलाया जाना संभव होता है। किसी भी प्रसिद्ध व्यक्ति का आत्मकथा बनती है या आत्मकथा लिखी जाती है, अब तो मूवीज़ के द्वारा दिखाया जाता है, क्योंकि जब महान लोगों के आत्मकथा के बारे में हम अच्छे से पढ़ेंगे, उनका जीवन कैसे व्यतीत हुआ उसको अच्छे से जानेंगे, तो वो क्या एक्सपीरियंस किए, क्या स्ट्रगल किए उन्होंने और किस प्रकार वह सफल हुए, हमको भी उससे कुछ सीख मिलेगी। इसलिए हमें आत्मकथा महान लोगों की पढ़नी भी चाहिए। हास्य आत्मकथा की विशेषताएं भी अब जान लेते हैं। आत्मकथा का चरित्र नायक लेखक स्वयं होता है। जो नायक होता है वह अब अपने बारे में सबसे अधिक कौन जानता होगा? किसी भी व्यक्ति के बारे में कोई दूसरा व्यक्ति उतना नहीं जान सकता जितना वह स्वयं जानता होगा, तो वह अपने बारे में लिखता है आत्मकथा। आत्मकथा यथार्थ और प्रामाणिक तथ्यों पर आधारित होती है। और हास्य व्यंग्य की दो विशेषताएं अब हम जानेंगे। निबंध जैसी गद्य विधा जिसका पृथक अस्तित्व है वह क्या होती है? हास्य व्यंग्य। हास्य व्यंग्य का अद्भुत मिश्रण, ये सब हास्य व्यंग्य की विशेषताएं हैं। अगला प्रश्न हमारा क्या है, अमृतलाल नगर का जन्म, नागर का जन्म कब हुआ था? अमृत पंडित अमृतलाल नागर जी का जन्म कब हुआ था? 1916 ईस्वी में। नागर जी ने कितने उपन्यास लिखे थे? लगभग 20। नागर जी ने मानस का हंस का प्रारूपण कब प्रारंभ किया था? 4 जून सन 1971 में। मानस का हंस लेखन नागर जी ने कहाँ प्रारंभ किया था? तुलसी स्मारक भवन अयोध्या में। तो ये थे आज के हमारे कुछ सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चंस जो कि आपके पेपर में सीधे-सीधे देखने को मिल सकते हैं। आप विश्वास रखिए, ये सीरीज की सभी वीडियो अगर आप देखते हैं तो आपको एक से अधिक बहुत क्वेश्चंस देखने को आपके पेपर में मिल जाएंगे। और जिसने पहले के टॉपिक्स क्लियर अच्छे से पढ़े ना हो सिलेबस, तो टॉपिक वाइज पढ़ने के लिए प्लेलिस्ट में विजिट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी और अपने दोस्तों के पास शेयर भी कर सकते हैं। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।